कि अब आज अधिन नाइट कि स्टड़ी करेंगे इसका नहीं है पीरियोडिक क्लासिएक अगाल क्लासिएक सब्सक्राइब सबसे पहले आपने 910 में स्टेडी की होगी अलग-अलग साइन्टिस्स के नाम से कि पिरियोडिक टेवल का स्टार्टिग विए उराने टाइम में एलिमेंट्स बहुत कम नंबर में डिसकावर थे तो उनको वर्वली आसानी से याद रखा जा सकता थे कि लेगिन ज्यसे ज्यसे इल्यक्यामन के नंबर सिकावरी इंक्रिग वह हूं प्राबलम वहाने लगी इनके लिए एक ऐखुवार्टिक्युलर फीक्वेंस कि इनकी प्रापर्टी के अपार्डिंग इनको अरेंज किये ला है उसलिए एक आवश्यक्ता हुई क्लासिफिकेस उसमें क्लासिफिकेस अप एलिमेंट को डिस्कवर किया रहे टेवल का फार्मेशन है टेवल जंदे उसको हम बहुत है पीरियोडिक टेवल आज के जमान लेक किन सबसे पहले साइंटर्टिस नहीं सबसे पहला साइंटिस्था डोब्रिन दोगरी दोब्रिन दोगरीन नक्या किया तीन एलिमेंट के ग्रूप और फार्मूल अबहुब जने तकी ए एक मास आप सब्सक्राइब करें लिए सब्सक्राइब कि यह इनकी प्रापरेटी से में जैसे फास्ट ग्रूक में जाओ देख लीटियूं तीरी सेवन सोडियम 1123 पोटेशियं 1939 इस तरह के गुरूप बना है इसी दर है क्लोरीन क्लोरीन प्रोमींग ग्रूपिंग यहां ग्रूपिंग की तो इस पार्मुले के प्रेस के अप्रूपिंग डॉब्रीन डॉपर ट्रेट क्या बुला उसने कि इसको कंसीलर किया है इसको कंसीलर किया और यह बना भी ऐसक्व आपको फूला इडिया लगा सकते जहां आप एक और मास कितना है सेवाल यहां कुटतिया अप्सनेर सेवाज फिर पूटतिया सिंग मास थिनाइन टोटल आया प्रूरटी सेट सेट उसको डिवाइद किया तू से वांसर बना बी क और यह बोला कि इसमें इनकी जो प्रापर्टिय लीथियम जोडियम पोटेश्यान एप्जिमॉं प्रापर्टियम इसी तरह उसने फ्लोरी कि लोरी कि ब्रोमीड एन आयोडी इसमें भी आरेजमेंट किया इसका राउंड अप्में एक मासम क्या कर सकते हैं 35.5 अ दूसरी चीट इसका एक मास एक प्रॉक्स एटी और यह हुआ अगर आप इसको रिप्लेस कर दें तीनों की बार करें इन तीनों में जब आप इसका टोर्टालिस से करोंगे और तुम से डिवाइन करोंगे तो यह आ जाए लगवा इस लिए पूछ दिनों तक चला और नई डिस्कावरी और नए डिस्कावरी में क्या हुआ यहां पर आया निव लेंड का आक्टेव रूल ने एक आक्टेव रूल एट एलीमेंट को ग्रूपिंग आठ एलीमेंट को और यह बोला कि जिस तरह सब्सक्राइब मतलब फास्ट एलीमेंट से प्रापर्टी में इस तरह की एक सिक्वेंस को ऐसे इसी में लेते हम फास्ट रूप लीधियम सोडियम पोटेशियम यहां पर इसको डाउन साइड लेना पड़ेगा लीधियम के बार बेरिलियम बोरान कार्वन नाइट्रोजन अक्सिजन प्लोरीन ओल्ड टाइम में नॉबल रियस की दिस्टावरीद नहीं थी तो लीधियम थी बेरिलियम फॉर फाइव सिक्स सेवन एट नाई इस तरह यह यहां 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 नंबर के बैस पर अभी कोई कंसेट प्रेशा नहीं आया था जिससे की कोई कंसेट को यूज करके कोई प्रियोटिक केवल का पार में सब्सक्राइए तो लीधियम साहे तो सोडियम भी सा तो इनकी दोनों की प्रापरेटी क्या होती है नेच होती है अब आगे पर यहां कोनों होगा मेगनीशन एल्यूमिना सिलिकॉन एक्वल थार्दीन और दीन पास्पोरास विफ्टीन सल्फान सिट्टीन क्लोरिन सेवंटीन अब देखिये फिर से यह साब रेग मावाग दनी और और फिर नया एलिमेंट साबंगे आएगा जिसका नाम होगा और फिर सिक्वेंस में इसका चलते हैं इसको बोलते हैं न्यू रैंड आक्टेव लेकिन यह भी बहुत कम दिनों तक चला और चलने के बार कोई भी नई चीट इसकवर होती ही कुछ समय चलती है नया साइंटिस जब तक उसको नये पैटर्न को ना लाए चलता है और जैसे नया प्रेटर्न आता है यहाँ डिसकावरिक पुरानी वादी चेंज हो जाती है कर दो चैंज हो जाती है कि तो चैंज होती रहेगी हम आगे बढ़ते रहेगी आब यहां पर क्या आता है यहां आप चाहे तो इसको डिक्टेट कर सकते हैं आप उसके नाम को जानते हो उसका नाम है अज़ी इस पैलिग अजीव टाइब की और अजीव टाइब की एव प्रनाम उसेशन अपने को याद होना चीए में लीव ग्लासिफिकेसान पेलिगान ने सबसे पहले बहतर ड्राइब की थी आल एलिमेंट को अरेंट करने और उसने बहले एक कंसेट यह कोई बेसिक कंसेट आपका पास ना होगा कि तने भी क्लासिफिकेशन ट्रीगे चार यहां उसने आंचेट को क्या दिया मेंड लिफ की जो पीरिओडें योजए सोन पीरिओ लाइट गूंट जिसे हम बोलते हैं मेंडलीफ पीरियोडिक लाव क्या है लाव एक्वार्डिंटू मेंडलीफ पीरियोडिक लाव झेल अद करेंड खीटन औरठीयोग मेंड़ान तो उसके खीडियोर्ड जे रिकालक अल्यमेंटूडन जाःतो । है यह उसकी लाज को पीरियोडिक लाज इसको में लेकिन यहां उसने मास की कंपरिजन में एलिमेंट को और एक मास वेरियबल प्रेटा है इंतो में मास् सूर्ण मोंता है ए lounge माज कन किma की विखते का जैसे जैसे गाश से आकौरमें इंक्री ठेश होका, का और के की को सके ईच्यांतो हुआ है आप समस्यारी आती है कि यहां पर में डिलीफ ने जो पिरियोडिक टेवल को डिजाइन किया उसमें क्या थे कि यहां पूरी प्रियोडिक टेवल को डिजाइन नहीं करेंगे जो हमारे मतलब की इसको गुलते हैं गुरूप किसको बोलते हैं यह समझेंगे और दूसरी चीज़ समझेंगे मैं डिलीफ ने क्या द्राबेक्स एक मतलब मैं एक प्रियोडिक टेवल में यह कि दT is तो यह इस स्थुरे का जो जो इसको बोलते हैं में वाटिकल को एक पीरियोडिक के नाम से में अधिताल और इस तरह की जो लाइन फोर पेरियोडिक यह लोग्शाल यह आए यह तो बोलते हां इसको बोलते है यह ग्रूप है अब गुरूप कितने थे प्या थे वह जीरे दिए हम इस तरह है यह फर्स्ट तो यह से कांड यह थार्ड यह फोर फिर शेक्स और इसी तरह है इसे ग्रूप है यहां पर उसने क्या किया कि जो गुरूप सुथ है उनकुश सब डिवाइट सब दीजल में मतलब ग्रूप एवी पस्त गुरूप को दो पार्ट डिवाइट ने दिवाइट्ट प्रस्ट पर दिवाइट्व और अ हे अबिकात मुटार्पी जा सेक्ड़ गर करें कि मपटेर्ट ग्रूंप को उसने दिवाइड नहीं किया एक गॵ्रूप को उसने ०िवाइड नहीं किया चाहलेodel नहीं किया नहीं के लेन खुरुप में उसने तीन टीन ऐलिमेंट के नाइन एलिमेंट की तीन अलिमेंट की। सटुछ बेसे मैं को बात है आपको किसी दूब को मिलना करा जबाने में को मैं एक प्रोट पुरॉट कॉने पनी और में एक प्रोट इस था पुराने जमाने में इस टाइब की डिजाइन तो देखते हैं कि इसके सेवन पीरियर्ट से यह यहां नाइन गुरुप की पीरियोडिक टेबल शेवन तपीरियेट और गुरुप से कितने थे नाइन मैंडलिक की पीरियोडिक टेबल में नाइन और पीरियेट कितने थे सेवन नाइन कहां हैं हमारे पास तो बॉर्ड पर एट ही गुरुप बने बाइन टू थी पॉर थाइप सीच सेवन एट और लास्ट वाला गुरुप क्या था जीरो गुरुप था लास्ट वाले गुरुप का नाम क्या था जीरो और मैंडलिक उसको वेकेंड चोड़के गया था वेकेंड उसके पास जबाने में पूरी एलिमेंट नहीं था इसलिए उसने जिए चोड़ दिया वेकेंड और ऐसा जब हम इसकी बाद में स्टेडी करेंगे तो आपको भी समझ में आ जाए आप यहां कुछ एलिमेंट को अरेंज करें और सीधर सीधर मेंडली पीरियोडिक टेबल के ड्रापेट्स पार तो यहां पर ड्रापेट्स में आने में क्या होगा ट्राप एक्स में जैसे यहां पाओगे तो पहले यह तो समझें कि कोन कहां है फस्ट एक ग्रूप में सबसे टॉप पर हाइड्रोज है यहां सेवन थे ग्रूप में आओ पार विफ पीरियेड में भी है हाई जो कियों समझतु है यहां को हुना है लिधियाम सॉडियाम पोर्टेशियाम रोहें कि आन सियाम और यь था होंगे मंते आपंपि के बलाना मानिम लेकि लीथियाम सोंडियां कोटच्याड्यूप पतेशियाम či Francis यह फस्ट एकृऌपक यहां आई यह सेवंते गृप में फ्लोरीन प्लोरीन रोमीन आयोडीन फ्लोरीन 9 लोरीन 17 लोमीन 35 लिए अस्टेजी नेटीफाइल यह पाचो एलिमेंट है लोचन फैमेली के में पर्स यहां भी इनको ऐनको कॉलेक्टर करके लिए लीजियाँ पर आप्लेक्टर के लिए लि सब्सक्राइब इस तरह इतने सारे एक रूप में तो फस्ट भी में कौन है पस्ट भी में तीन एलिमेंट और जिंक पापार एस यहां पर है फस्ट भी ग्रूप ग्यान से यह फस्ट भी ग्रूप के एलिमेंट आपार एजी एई आपार सिल्वार कोड़ यह फस्ट भी ग्रूप के एलिमेंट ठीक अब सबसे पहले हम सब्सक्राइब तो पीरियोडिक पेवन का सबसे पहला ग्रावेक्स क्या है सबसे पहला ड्रावेक्स के पोजी साना हाइट लोजाएब इसमें क्या क्या इसमें कमियां सी मैंडलिक में क्या क्या इसमें ड्रावेक्स पहला पोजीशन आफ आइड्रोजन कि यह सब्सक्रावेक्स हाइड्रोजन की जो पोजीशन है वह इंडेफिनेट में क्या आइड्रोजन को फर्स्ट है ग्रूप में अंकली मेटल के सांद प्लेश कर दिया जो है लोजन फेर्मेली के मेंपर्स अब उसने इसा क्यों किया उसने इसलिए कि हाइड्रोजन की प्राफर्टी अल्काली मेटल से भी में चौत के समय चौती है इड्रोजन के पास जा एक इलक्तान आउंटर मौस्थार इसके पास है एक इलक्तान इसके पास है क्या प्राबलम है भाई आए तो पहला ट्रावेक्स क्या है पहला ट्रावेक्स है पोढ़ी सना है इंडर्पिनेट इंडर्पिनेट इंडर्वनक। प्रापर्टी अलकली मेटल से भी मेच होती है और रोजन की प्रापर्टी है लोजन फैमेली से भी इसलिए में लिप कंफ्यूज हो गया तो दूसरे एलिमेंट ने वहां पर रहला किया वहां आइड्रोजन को दो पोजिशन और हमको तो कुछ भी नहीं एधाय है तो बहुत हिए कि परापरिटि के वेस्ट प्लेश्ट मिलेंगे तो refill पेडियोत प्लेश्ट हो जाए इस लिए वह सहले हैं प्लेशन है प्रापरोटी रिखनगा रिगूलर इंटरवर्ड कि इसी भी एलिमेंट की फिजिकल और केमिकल पापर्टी उसके मास के रेगुलर इंडर अम मास के बेस पर तो आइसो आप से पेड़ा होते मास डिफरेंट्स होगा जैसे हाइड्रोजन के आपको पड़ाएदा हाइड्रोजन के तो तीन आइसो ताप से तो फिर तीन के लोड़ी तो क्लोरीन को भी तो दो पोजिशन मिलना की पिरिटेवर यह उसका जाब इस मैंडलिक की पिरिटेवल में कुछ ऐलिमेंट्स एसे अरे इस ते जिनका एक्टमिक मास हाय आरे बटो पिरिटेवल में बिपॉर पहले है एवियर एलिमेंट के बाद में लाईदा इस ट्रावरेक्स है ग्रूप में जो एलिमेंट थैस्त घ्रूप में अलकली में इनकी प्रपर्टी फास्ट वीग ग्रूप की अलकली मेंट बॉस्ट प्रॉपर्टी में इनके अपाइलग निका रिग्ट यह प्राप्लम आ गई यहां पर इसने गोल्ड को रहा है और गोल्ड की प्रापरटी आप जान तो प्लेटी नम से नहीं और प्लेटी नम को हेट्थ गुप मेरा जिनकी प्रापरटी से में उनको डिफ्रेंट प्लेस देगे और जिनकी प्रापरटी डिफ्रेंट वनको सेंट प्लेस देगे यह मैंडली प्लेटी नम जो प्लेटी नम प्लेटीन वोल्ड उसके बाद आता है तो यहां पर क्या हुआ कि जो प्रापरटी है सेम है वाइलिंग आया रहे है कि मैं लिफ्रेंट प्लेटी ना वह सारी प्रापरटी जो होती है वह सब से में लेकिन इनके गुरूप पर तो यह मैंडली प्लेट पीरियोडिक टेबल के अब यहां से हम कि जो हाइड्रोजन इसका एटोमिक नंबर वान एक हिलेक्टान डाइग्राम क्या बनेगा वन एस वन अलाकि इसकी आवसक्ता नहीं होगी बड़ हमको यह समझना पड़ेगा कि हाइड्रोजन को अलकली मेटल के साथ प्लेस्टों ऐसी क्या उसमें गेरेक्रिस्टिक टाप सब्सक्राइब के जो फस्ट एग रूप है अलकली मेटल उसके साथ क्यों तो पहला प्वाइंट यह है कि हाइड्रोजन का और अलकली मेटल का जो आउंटर मॉस्ट इलक्रामी कांपी दूरेशन है वह सेम है कैसे सेम है है आइड्रोजन के पास एक लगता वन एसमान उसका आउटर मुस्टार लीथियम के पास लीथियम थी इन अफस्तार विट्व सेकंड वान यह देखिए तू एस वन अरे टू लिए जाए वन दिखेंगे जाए तिरी लिए वह दो आपिक का नंबर है सबसेल तो एसे ना दोनों में और दोनों में कितना यह द्वान मतलब सेम कान परुबरेशन का मतलब सभी आउटर मोस्त में एश सबसेल में लेटान इंटरेश न करें डरी ओर सब्सक्रण की बिजाइन आपको एसे निए लिथियू की पिशती विजाइन आउटर मुस्त परोपी टूद्यक्वान है सोडियम इलेवाद टू इन इत्या कानफिग्र यह थिए स्वान सेम कांपीडरेशन आउटर मुष्ट एस वन मींज पोटेशियम नाइन पी टू ए ए टफन यह कांपीडरेशन पोर एस वान और यह वांटू थिरी पोर ग्या है यह तो एंड की वैल्वेन अटो एंडिक सकते हो सब्सक्रा लॉबी नॉबी ऑम 37 वा फस्वार टू सेखने है यह थाइप वा जा यह थाईपम श्ट जावर्डर आओर मॉश्ट एम सेखने है वांगर ट एंड ट एंड इंड 7 बागर देश्ट एंड 8 एंड 8 एंड 10 प्यसेवर्द एंड만 वांड लॉबीयर ग्सेवर्ट सब्सक्राइब के साथ क्योंकि उनके आउडर मौस्ट इलेक्रानिक पांपिदुरेशन से में सब्सक्राइब कर सकता है इसका अक्सिदेशन स्टेट क्या होगा लस्वन वेलंसी जाओ या उड़न सब्सक्राइब करेंगे सिंगर तो इनका अक्सिदेशन स्टेट भी सब्सक्राइब क्या है लास्वन वेलंसी क्या है अक्सिदेशन स्टेट प्लस माइनस साइब जससे होता है वेलंसी में प्लस माइनस साइब यूज नहीं करना वेलंसी का मतलब है और अक्सिदेशन में सब्सक्राइब कि अपनी रिक्वार्मेंट की कभी कभी एलिमेंट गेन ना डोनेट करें तो फिर आक्सिदेशन इस्टेट साइन के साथ हो तो अलकली मेटल का अक्सिदेशन इस्टेट क्या है प्लस वन हाइड्रोजन पर क्या है आप बेशिक कर रहा है हमारा जो बेसिक कोर्स की स्टेडि हम कर रहा है ताम हम ने स्टेडि किया था जिस मुद्धियाल की है्टोजन से रिक्षन हो जाए समझ दोसका रिड़क्षन हो तो है ये इसा मटेरियल है में हाई लोजन इदी इंगे जम को डूनर बने जो इलक्तान को आसानी से डूनेट करें मतलब वह वह क्या बन जाए कि डॉक्तर में दी फार डॉनर आर फार डिदूजी जेंग जो डॉनर होता है वह दूजिंग अजयंट होता है तो यह सब भी इलक्तान रिलीच करने की टेंडेंसी आपको बढ़ा है यह मौस्त रियक्टिव मेटल है तो निगते होगी जिसकी आएपको रिलीच करेंगी ना रिलीच करना मतलब ढाना जोगर हो ड। इसका मतलब अलकली मेंटल की आएपी की है इसके गारण हमें आपको आसांए से विलीच करती है तो जिस तरह हाइड्रोजन होता है उसी तरह है इतनी सारी प्रापरटी से नेज होती है तो मैंने लिप कंफ्यूज हो गया हाइड्रोजन को फास्टेट में अरेंज करके चाहिए कि आपकी प्राबलम है कि इसकी स्टेडिकरें के बाद यह कुल लाए कुला सब्सक्राइब हो यह आपकी प्राबलम में लिपती नहीं है अब समस्या इकेस में डी परेंच ही लगता मेंगी इस हमें भी का बहुत साइब जैसे इक हमें लग्राइब तो श्राइब कर लिया तो माइनस वन यह अलकली मेटल से इसका डिपरेंस अलकली मेटल सब्सक्राइब को नहीं कर साथ हाइड्रोजन जब मालीकूल का फार्मेशन करता है तो वह हमेशाँ एच तू को वेलेंट गौन का फार्मेशन जब कि जितनी भी अलकाली मेटाले वो या तो मेटलिक बॉन का फार्मेशन करेगी या आयूनिक बॉन इस लिए होना भी चाहिए और नहीं भी होना चाहिए और यह हमारा हमारा कंक्लूजन नहीं है यह बाद वाले साइंटिस्ट में गोला इसको यहां से हटा हो और हटा करके इसको कहां रखा वह हमको पता चलेगा जब हम उसको आएंगे तब हैड्रोजन की पोजिशन बॉडर्ण प्यूर्यटिक टेबल में इसको नोट करेंगे उसके बाद फिर हैलोजन फेमिली से इसकी क्या प्राफर्टी में चोती है उनके बारे में आप चलोरीन 9 इला परस्टर बिट 2 2 2 2 5 ौ लोरीन 172 8 7 ौ ब्रॉमिन 35 इला प्रस्टर बिट 2 2 2 3 3 8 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 इसके पास कितना इलक्तान है अपने आउटर मोस्ति सिंगल रिक्वार्मेंट क्या है वान सिंगल इलक्तान तो इसकी रिक्वार्मेंट एक इलक्तान है इसकी रिक्वार्मेंट क्या आप्रेट डंटी टर्मेंट वन तो सेम कान्फिकुलेशन तो है दूसरा पामि इलसरी अच्छीडेशन इस्टेट क्या है माइनस वान है यह सब भी क्या है नानमेटा एलोजन फेमेली के मेंबर्स नानमेटा है हाईड्रोजन फीनानमेटा है था हाईड्रोजन फां डाइटोमीट मालीकूल है सब भी डाइटोमीक मालीकूल बनाते जिमका नाम क्या रखते हो आप तू लिए अप टू बी आरटू है टू टू आरटू ओ अ किका है नोट करें वे, ये स्की, सेम प्रापरटी में शोबे,